आप घर में अकेले ही हैं और रात के दो बजे है और ठंडी हवाएँ आ रही है, दरवाज़ा खुलता है और कोई अंदर आता है, फिर आप कैसे महसूस करोगे? यही स्टोरी में है, लेकिन उसके पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। I am Colin. ये स्टोरी आप हिंदी में सुनेंगे। ये देखिए, यहाँ पे मेरी है जो उसे एक बहुत हवा की झोंके की आवाज़ आती है और उसकी नींद खुल जाती है। उसने देखा, ओहो, ये क्या? रेन, बारिश हो रही थी, बड़ी बड़ी बूंदें उसके विंडो के ऊपर नाच रही थी। वो बैठ गई अपने बेड पे और बहुत गुस्से से उसे बहुत नफरत हो रही थी। ये क्या इतने रात में ये बारिश, ये अनएक्सपेक्टेड जैसे मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है। ये अब आती है, इसे पता है मुझे अब ये नहीं चाहिए। अब आ रही है ये बारिश और जब मुझे चाहती है वो तब नहीं आती। उसने अपने मुंह पे पिलो को रखा और वो सोने की कोशिश कर रही थी। यहाँ मुँह किया, वहाँ मुँह किया, लेफ्ट राइट लेफ्ट राइट, फिर भी नींद ही नहीं आ रही थी उसे। ऐसे तो पूरा एक हवर बीत चुका था और उसे नींद का अता पता लापता। फिर भी वो उठ के फिर से बेड पे बैठ गई और मन ही मन में सोचने लगी, ओफो। पर इस बार जो उसने सुना था वो कोई विंड की हवा की आवाज़ नहीं थी, वो तो किसी के रोने की आवाज़ थी। ओ, ये रोने की आवाज़ कहाँ से आ रही है? और उसने मन ही मन सोचा और चलो, वो कोई ऐसी डरपोक लड़की नहीं थी कि कोई भी आवाज़ आएगी और वो डर के अपने ही कमरे में बैठ जाएगी। वो तो बहुत बोल्ड थी, बड़े ही स्ट्रेंज, बहुत ही स्ट्रॉन्ग नेचर की थी। मैं तो पता लगाऊंगी ये रोने वाला कौन है। तभी उसने तुरंत उसके पास वाली कैंडल उठा ली और कैंडल को हाथ में लेके वो जहाँ से आवाज़ आ रही थी उसे ढूंढते ढूंढते निकल पड़ी। बाहर आ जाने के बाद कॉरिडोर में इधर उधर उसने देखा, पूरा अंधेरा था दूर दूर तक। वो तो बहुत एक्साइटेड थी। ओहो, ये तो मैंने कहानियों में पढ़ा था, ये तो मैंने मूवीज़ में देखा था, ये मेरे साथ। बहुत डीम लाइट थी, उसके हाथ में जो कैंडल है उसके बहुत लाइट तो नहीं होगी, फिर ये आवाज़ कहाँ से आ रही? जिस दिशा से वो आवाज़ आ रही थी वहाँ से वो जाने लगी। यहाँ वहाँ लेफ़्ट राइट लेफ़्ट राइट, जहाँ जहाँ आवाज़ दिखती थी वहाँ वहाँ वो जाती थी और ढूंढ रही थी। तभी उसे एक डोर मिल गया। ओहो, वेरी डेकोरेट, उसको बहुत अच्छे से डेकोरेट किया था। उस डोर को उसने धीरे से पुश किया। ओ, ये क्या? अब वॉल के अदर साइड में फिर से उसे एक और डोर दिख गया। ये क्या? उसने फिर से देखा। हम्म, बहुत सीक्रेटली कोई तो है। ये देखो, यहाँ पे डोर है, अंदर से लाइट है, इसका मतलब जो भी कोई रो रहा है इस कमरे के अंदर है।
उसने बिना कुछ सोचे समझे वो डोर को हाथ लगाया, थोड़ा सा पुश किया, दरवाज़ा खुल गया। अंदर जाते ही उसने देखा अंदर एक पुराना सा फर्नीचर, बहुत बड़ी रूम और एक बहुत अच्छा सा एक लड़का बेड पे बैठा हुआ था और वो रो रहा था, बड़ी बुरी तरीके से रो रहा था। शायद वो बहुत थक गया था तो बीमार सा भी दिख रहा था और इसीलिए वो रो रहा था। शायद से उसे कुछ तकलीफ भी हो सकती है, ऐसे उसे तब लग रहा था। उस लड़के ने मेरी की तरफ देखा, मेरी ने उसके तरफ देखा। अब मेरी के हाथ में कैंडल थी तो वो धीरे धीरे जब जाने लगी तो वो कैंडल की लाइट से बॉय का बॉय ने देखा कि कोई तो मेरे तरफ आ रहा है। उसे लगा भूत, ओह, तुम कौन हो? उसने दब डरते हुए बोला, भूत हो क्या? तब वो बोली, नहीं, मैं मैं क्या भूत हूँ। वो खुद भी डर रही थी उसे देख के और वो बोलने लगी, क्या तुम भूत हो? वो भी डरते हुए थोड़ा मोमेंट उसने सोचा और फिर बोला, ना ना, मैं मैं नहीं, मैं तो कॉलिन हूँ, कॉलिन क्रेवन, और तुम कौन हो? उसने बोला। वो लड़की बोली, मैं भी मेरी हूँ, मेरी लोन लिनॉक्स, वो मिस्टर क्रेवन मेरे अंकल है। ओ, वो मेरे फादर है, लड़के ने बोला। ओह, तुम्हारे फादर है, लड़की ने बोला, पर मुझे तो यहाँ पे कोई नहीं रहता ऐसे बताया गया था, मुझे कभी दिखे भी नहीं तुम। लड़की बड़ी सरप्राइज से उसे बोली। लड़का बोला, हाँ मैं अंदर ही रहता हूँ। लड़की बोली, फिर तुम बाहर क्यों नहीं आते, मुझे पता क्यों नहीं, मुझे बताया क्यों नहीं किसी ने? लड़का बोला, नहीं कोई नहीं बताता। क्यों? लड़की हैरानी से पूछ रही थी। क्योंकि मैं बीमार सा रहता हूँ और मुझे लोगों को लोगों को मुझसे मिलने में डर लगा रहता है, लोगों को मेरी बीमारी के बारे में ना पता चल जाए, मैं हमेशा यहाँ बेड में ही रहता हूँ, देख नहीं रही हो? लड़के ने बोला। हम्म, मैं इस रूम में ही रहता हूँ, मैं कभी बाहर जाने का नहीं सोच सकता, मैं बहुत थक चुका हूँ इस चीज़ से, इस रूम में रहते रहते। ओ, लड़की बोली, तो तुम्हें आ, तुम बाहर क्यों नहीं निकलते? तो वो बोला, नहीं, ये तो मेरे लिए एक बहुत बड़ा ड्रीम होगा अगर मैं ऐसे करूँगा तो। मैं रियल में आ, तुम रियल हो क्या, भूत हो तुम, कौन हो? अगर तुम रियल हो तो मेरे पास आके बैठ जाओ। तभी उसने कैंडल को टेबल पर रख दिया और वो धीरे धीरे आके एक चेयर लेके स्टूल पे, चेयर नहीं, हाँ आप स्टूल है, उसके ऊपर बैठ के उससे बातें करने लगी। तुम कितने साल के हो? लड़की ने पूछा।
तो मैरी बोली, मैं दस साल की हूँ। तो ये तुम्हें कैसे पता चला कि तुम दस साल की हो? मैरी बताने लगी, अरे वो जो गार्डन है ना, वो हमेशा बंद रहता है। हाँ वो सब लोग बोलते हैं कि उसकी चाबी खो गई दस साल पहले। हम्म दस साल पहले तभी मेरा जन्म हुआ था। ओ कौन सा गार्डन जो हमेशा बंद रहता है और कौन सी चाबी जो खो गई है? उसने बड़ी हैरानी से पूछा। और वो बेड पे अच्छे से बैठ भी गया था, ताकि वो बोल रहा था कि मैं बैठ भी नहीं सकता हूँ तो बैठ गया था। अब वो दोनों अच्छे से बातें करने लगे थे और उसने बोला, मैं आ, देखो मैं के सारे के सारे थोड़े क्वेश्चन के आंसर थोड़े ना देने वाली हूँ। देखो टेन इयर्स पहले ऐसे बोला जाता था कि उस गार्डन में कोई भी नहीं जाता था। तो उसकी आँखें ना, वो बॉय की आँखें चमक गई। उसे ना बहुत इंटरेस्ट आने लगा उसकी बातों में। और तभी वो बहुत इंटरेस्टेड नज़रे से उसकी तरफ़ देख के <coughs> उसे बहुत सारे क्वेश्चंस आ रहे थे। मुझे वो गार्डन देखना है, लड़के ने बोला। देखो आ, मैं मेरी चेयर है ना? हाँ उसके ऊपर बैठ के हम फ्रेश एयर ले सकते हैं। तो ये डोर ओपन करके हम जा सकते हैं। मेरी बोलती है ओ no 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 ऐसे हम नहीं कर सकते हैं। लड़का बोला क्यों? क्यों हम नहीं ऐसे नहीं कर सकते? मैं देखना चाहता हूँ। लड़की बोली ना बाबा ना ऐसा नहीं। देखो कुछ चीज़ें हमें सीक्रेट ही रखनी पड़ेगी। डोर ओपन करना उसे जाके देखना नहीं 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 फिर सीक्रेट थोड़ी ना रहने वाला है। देखो वो गार्डन सीक्रेट ही बनना चाहिए। सीक्रेट? काहे का सीक्रेट? तुम बोलना क्या कहना क्या चाहती हो? लड़की ने पूछा। तो वो लड़की बोली तुम्हें समझ में नहीं आ रहा है क्या? देखो उस गार्डन में किसी को जाना नहीं है, किसी को अलाउड नहीं है। एक हिडन डोर है, उस डोर से अंदर जाना पड़ता है। और तुम्हें पता है, अगर हम अंदर चले गए और वो दरवाज़ा बंद हो गया, पीछे से किसी ने बंद कर दिया, तो किसी को पता भी नहीं चलेगा हम कहाँ हैं, हम तो गार्डन के अंदर रह जाएँगे। और हम कितने अभी पुकारेंगे किसको, फिर प्ले भी कर सकते हैं, खेल भी सकते हैं। लेकिन देखो वहाँ के पेड़ पौधे तो मर चुके हैं। तो लड़के ने बोला क्या मर चुके हैं? हाँ, उसकी केयर करने वाला वहाँ पे कोई जो नहीं है, उसको पानी देने वाला, उसकी केयर करने वाला कोई नहीं है। वहाँ के जो बल्ब्स है वो भी अभी थोड़ा थोड़ा बल्ब्स, ये बल्ब्स क्या होता है? लड़के ने पूछा। ओहो तुम्हें वो भी नहीं पता है। डेफोडिल्स होते हैं, लिलीज होती है, स्नो स्नो ड्रॉप्स होते हैं। अब ये ज़मीन को चिपक के रहने वाले जितने भी है वो थोड़े थोड़े ज़िंदा है और स्प्रिंग जब आती है तब वो जो है वो अच्छे से खिल जाते हैं। स्प्रिंग ये स्प्रिंग कब आती है? क्या होता है? लड़के ने पूछा। अरे बाबा, जब बहुत धूप आ जाती है, रेन के और रेन आ जाती है, फिर रेन आ जाती है तो सनशाइन में जब वो आती है तो वो छोटे छोटे फ्लावर्स पत्तों पे गिरती है, ज़मीन पे गिरती है। मेरी उसे रेन कैसे आती है वो बता रही थी। हाँ मैं तुम्हें बोल रही थी कि गार्डन जो है वो सीक्रेट है तो आ, हम लोग वहाँ पे जाना चाहिए, वहाँ की जो चीज़ें हैं हमारे जो ट्रीज़ है उसको प्लांट करना चाहिए, वहाँ पे रोज़ेस है वो काउंट करना चाहिए, वहाँ पे कितने रोज़ेस अच्छे से है वो भी देखना चाहिए और ये बहुत अच्छे से रहेगा और ये हमारा सीक्रेट भी रहेगा, ये सीक्रेट गार्डन किसी को पता नहीं चलेगा। लेकिन लेकिन क्या? देखो मैंने आज तक ऐसा कोई सीक्रेट मैंने देखा ही नहीं है, बोला ही नहीं है, मैं तो सारी चीज़ें बताता रहता हूँ। देखो आ, मेरा सीक्रेट यही है कि मैं ऐसे इल हूँ, मतलब बीमार सा रहता हूँ। देखो आ, एक गार्डन जो है वो गार्डन के बारे में हम सोच सकते हैं जो हम दोनों को ही पता है और किसी को नहीं। तो क्या तुम चाहते हो? लेकिन तुमको डॉक्टर ने ऐसे चेयर पे बैठ के बाहर जाने के लिए अलाउड किया है क्या नहीं किया है? नहीं तो देखो आ, और मुझे तुमको पुश करने वाला बॉय भी तो ढूंढना पड़ेगा ना, जो तुम्हें यहाँ से चेयर पे बैठाएगा वो पुश करेगा। आ, तो हम लेकिन भी हम ना ऐसे अलोन ही जाना चाहिए, तभी तो वो सीक्रेट बनेगा। ओ लड़का बोला मैं आऊँगा ना, मैं आऊँगा, बिल्कुल बिल्कुल आऊँगा। वो स्लोली स्लोली बोलने लगा। उसकी आंखें ना उस गार्डन को इमेजिन करने लगी थी। वो बीमार था लेकिन उसे बहुत एक्साइटमेंट हो रहा था। तभी वो बोली कि देखो ना आ, मुझे भी ना मेरा मन कर रहा है कि फ्रेश एयर में जाए, सीक्रेट गार्डन में जाए। तो देखिए वो जाते क्या नहीं जाते मुझे नहीं पता, पर इस वीडियो को आप लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और ऐसे देखते।